Hello everybody, welcome to Mystic World 1111। ये आप लोगों की collectivereading है और आज हमारा टॉपिक है whataretheythinkingrightnow. सो बहुत से दिनों से इस टॉपिक पे वीडियो नहीं बनाई थी मैंने। सो, आज हम देखेंगे कि आपके पर्सन आपके बारे में इस वक्त क्या सोच रहे हैं। और ये बिल्कुल timeless reading है, जब भी आपकी नज़र से गुजरेगी आपका उस वक्त का मैसेज होगा। और ये रीडिंग सब लोगों के लिए ओपन है, चाहे आपकी जो भी सिचुएशन है आपके पार्टनर के साथ, आप ये रीडिंग देख सकते हैं। हम देखेंगे कि आपके पर्सन क्या सोच रहे हैं इस वक्त जब आप ये रीडिंग देख रहे हैं। सो, शुरुआत में हमेशा मैं ये कहती हूँ कि कार्ड्स पॉसिबिलिटीज़ बताते हैं, आपकी फाइनल Destination सिर्फ डिवाइन सोर्स को पता है, सिर्फ डिवाइन सोर्स को पता है कि फाइनली आपकी लाइफ में क्या होना है। इसलिए आप लोगों ने अपने दिल और दिमाग को ओपन रखकर इस रीडिंग को देखना है। इसके अलावा मेरे जितने भी सब्सक्राइबर्स हैं, thank you so much आप सबके प्यार और सपोर्ट के लिए। I truly deeply appreciate each one of you and I love you all. So अगर आप नए हैं मेरे चैनल पर, आपने भी इसको सब्सक्राइब करना नहीं भूलना है। पसंद आए तो लाइक भी कर दीजिएगा और share भी कर दीजिएगा। सो, अब हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं आपके पर्सन की ओवरऑल थॉट्स। सिक्स कार्ड्स हम लेंगे आपके पर्सन की ओवरऑल थॉट्स के लिए। सो, ये कुछ रैंडम मैसेजेस होते हैं, ज़रूरी नहीं भी है कि ये आपसे रेजोनेट करें। सो लेट्स सी आपके पर्सन की ओवरऑल थॉट्स क्या हैं। सो, सबसे पहले है हमारे पास इनडिसाइसिव, फैमिली इश्यूज, फिर है हमारे पास डिज़ायर, फिर है हमारे पास मैरिज, फिर है हमारे पास do और die, and then unconditional love. So बड़े क्लियर हमारे पास मैसेजेस हैं। I really feel कि ये इंसान आपसे बहुत प्यार करते हैं, अनकंडीशनली आपसे प्यार करते हैं और उनके दिल में बहुत डिज़ायर है आपसे शादी की, आपके साथ चलने की, बट उनके फैमिली इश्यूज चल रहे हैं और उनको ऐसा लगता है कि it's a do और डाई सिचुएशन। ये बड़ी आप लोगों की कॉम्प्लिकेटेड सिचुएशन है। कुछ लोगों के लिए ये सिचुएशन हो सकती है कि उन्हें अपनी फैमिली या आप में से किसी एक को चूज़ करना पड़ेगा इस प्रेजेंट टाइम में, इसलिए उनके लिए ये डिसीजन बहुत ज़्यादा मुश्किल हो रहा है बिकॉज़ वो आपसे भी अनकंडीशनली प्यार करते हैं एंड ऑब्वियसली वो अपनी फैमिली को भी नहीं छोड़ सकते हैं। सो आपके पर्सन के लिए ये एक चैलेंजिंग सिचुएशन है जिसके बारे में सोच सोच कर शायद वो परेशान हो रहे हैं। वो ये सोच रहे हैं कि मैं क्या डिसीजन लूँ, मैं क्या करूँ और क्या ना करूँ, क्योंकि वो किसी को भी नाराज़ नहीं करना चाहते हैं, ना आपको करना चाहते हैं, ना अपनी फैमिली को करना चाहते हैं। सो ये सोच सोच कर आपके पर्सन परेशान हो रहे हैं। सो देखते हैं हमारे पास क्या टैरो कार्ड्स में आता है। हो सकता है कि टैरो कार्ड्स हमें कम्प्लीटली ऑपोजिट सिचुएशन बताएं आपके पर्सन की, बट यहाँ पर यही थॉट्स आ रही हैं इन कार्ड्स में।
सो देखते हैं कि आपके पर्सन इस वक्त क्या सोच रहे हैं। What are they thinking right now? उनके जहन में क्या चल रहा है, क्या सोच रहे हैं। सो, सबसे पहले wow, we have ace of cups और आप देखें कि ये अनकंडीशनल लव का ही कार्ड है। इसको ट्रू लव का कार्ड भी आप कह सकते हैं। ओ my god, two of swords, ये है इनडिसीजन, इनडिसाइसिव का जो कार्ड आया। बिल्कुल आप देखें कि कार्ड्स मैच कर रहे हैं। तो ये कंफ्यूज्ड हैं आपके पर्सन, क्या डिसीजन लूँ मैं, क्या करूँ, बड़ी स्पेसिफिक सिचुएशन है। एट ऑफ कप्स, सो इस सारी सिचुएशन में वो क्या कर रहे हैं कि कोई भी एक्शन ले ही नहीं रहे हैं, डिटैच हुए हैं आपसे भी, फैमिली से भी, और ये सोच रहे हैं कि काश मेरे अंदर इतनी स्ट्रेंथ और कॉन्फिडेंस आ जाए कि मैं कोई बेहतर फैसला ले सकूं। बॉटम ऑफ द डेक पर हमारे पास द स्टार, सो विश कर रहे हैं कि हर चीज़ ठीक हो जाए। आपके पर्सन की थॉट्स बहुत ज़्यादा इस वक्त आप कह लें कि ऐसा कंफ्यूजन तो है ही कि वो क्या डिसीजन लें, लेकिन इसके साथ साथ एक खालीपन है उनके अंदर, एक अजीब सी एम्प्टीनेस फील कर रहे हैं। वो बिल्कुल अलोन रहना चाह रहे हैं, डिटैच होना चाह रहे हैं। थोड़ा सा उनके दिल में जैसे कोई डर भी है कि अगर उन्होंने कोई सही डिसीजन ना लिया, वो क्या करें इस सिचुएशन में। जैसे एक इंसान को कभी थोड़ा हारा हुआ महसूस होता है, वो सोचता है कि वो कितना बेबस है, मतलब उस वो क्या करे, उस वो क्या डिसीजन ले, राइट। सो आपके पर्सन इस तरह की एक आ, उनको लग रहा है कि कॉम्प्लिकेटेड सिचुएशन में फंसे हुए हैं। यहाँ पर पाइसीज, कैंसर, स्कॉर्पियो है, एक्वेरियस बहुत स्ट्रॉन्ग है, लियो बहुत स्ट्रॉन्ग है, um, ये स्टार साइंस हैं। लेकिन मैं हमेशा आपसे कहती हूँ कि आपने एनर्जी पे फोकस करना है। अगर एनर्जी आपसे मैच करती है तो बिल्कुल आपकी रीडिंग है, स्टार साइंस को लेकर आपने परेशान नहीं होना है। सो, मुझे ये नज़र आ रहा है कि ये इंसान, क्योंकि हम इनकी थॉट्स आपके लिए देख रहे हैं, ये इंसान आपसे बहुत प्यार करते हैं, बट ये इंसान परेशान है कि वो आपके लिए क्या डिसीजन लें। वो आपके लिए कुछ नहीं कर पा रहे हैं इस प्रेजेंट टाइम में। सिर्फ एक होप है उनके दिल में, एक विश है कि सब कुछ अच्छा हो, सब कुछ ठीक हो आप लोगों के दरमियान, कोई मिरेकल हो आप लोगों के लिए, चीज़ें अच्छी हो जाएं, चीज़ें बेहतर हो जाएं, सर्कमस्टांसेस आप लोगों के हक़ में हो जाएं। इस तरह की थॉट्स हैं आपके पर्सन के जहन में। सो, इस वक्त हो सकता है कि आपके पर्सन आपसे बात नहीं कर रहे हैं, डिटैच हुए में हैं, आपके आपकी कॉल्स का जवाब नहीं दे रहे हैं या आपके मैसेजेस का जवाब नहीं दे रहे हैं, आपसे डिस्टेंस बना रहे हैं। सो, उसका रीज़न ये है कि वो परेशान हैं कि मैं वो आपको भी क्या कहें, वही सोच रहे हैं कि वो आपसे क्या कहें, इसलिए वो कुछ अलोन टाइम स्पेंड कर रहे हैं ताकि क्लियरली चीज़ों के बारे में सोच सकें और कोई फ़ैसला ले सकें, अपना कॉन्फिडेंस गैदर कर सकें, अपनी थॉट्स को गैदर कर सकें। इसलिए ये इंसान डिटैच हुए हुए हैं। सो मुझे ये नज़र आ रहा है कि ये इंसान अपनी फैमिली से भी इस वक्त डिटैच हुए हुए हैं, किसी से भी बात नहीं कर रहे हैं, बस ख़ुद से चीज़ों के बारे में सोच रहे हैं और कोशिश कर रहे हैं कि वो किसी नतीजे पर पहुंच जाएं और कोई फ़ैसला ले लें, कोई बेहतर फ़ैसला ले लें।
सो आई फील कि आपके साथ ये इंसान एक बहुत स्ट्रॉन्ग uh, कनेक्शन उनका है और वो फील करते हैं। जो उनको फील होता है कि आसानी से ख़त्म नहीं होगा, अगर आप लोग कोशिश भी करेंगे तो ये कनेक्शन आसानी से ख़त्म नहीं होगा। वो आपके लिए बड़ा स्ट्रांगली महसूस करते हैं, प्यार करते हैं ऑब्वियसली आपसे। सो, ये इंसान विश करते हैं कि आप दोनों के लिए कुछ अच्छा हो, आपको वो हासिल कर सकें, आपको अपनी ज़िंदगी में ला सकें। आप में से कोई आ, हो सकता है कि किसी की सोशल मीडिया प्रेजेंस है, ये स्पेसिफिक मैसेज है, सबके लिए नहीं होगा, यानी लिटरली कोई स्टार हो सकता है विद स्टार कार्ड। आप में से कोई मोटिवेशनल स्पीकर हो सकता है, इवन कोई सिंगर भी हो सकता है। ऐसे जैसे आपके बहुत से फॉलोअर्स हैं या बहुत से लोग आपको पसंद करते हैं, ऐसा हो सकता है, बट ये मैसेज सबके लिए नहीं होगा। सो आई फील के चाहे जो भी आ, करते हो आप, ये इंसान आ, ये फील करते हैं कि आपके साथ उनका कंफर्ट जोन है। वो ये सोचते हैं कि आप की वाइब्स हीलिंग हैं, वो हील होते हैं, उन्हें अच्छा फील होता है जब आप उनके साथ होते हैं, लेकिन वो आपको उतना हील नहीं कर पाते हैं। शायद उन्हें ऐसा फील होता है कि वो आपके लिए उतना नहीं कर पाते हैं, उतने अवेलेबल नहीं होते हैं जितना आप उनके लिए एफ़र्ट्स डालते हैं इस कनेक्शन में। सो ये इंसान आपके लिए बहुत अच्छा सोचते हैं। इस वक्त भी ये इंसान आपके लिए बहुत अच्छा सोच रहे हैं और आपसे डीटैच अगर हुए हुए हैं तो सिर्फ इसलिए हुए हुए हैं ताकि कुछ अच्छा फ़ैसला कर सकें, क्लियरली सोच सकें आप लोगों की सिचुएशन पर, आपके बारे में कोई बेहतर फ़ैसला ले सकें। सो देखते हैं और क्या सोच रहे हैं आपके पर्सन, क्या सोच रहे हैं वो। सो इस पर लिखा है never ending story, number thirty seven है। और फिर है हमारे पास chaos and conflict number thirty three. So यही मैसेज, वही मैसेज बार बार रिपीट हो रहा है जो शुरुआत से अब तक हमें इस रीडिंग के नज़र आया है कि ये इंसान परेशान है। एंड विद दिस कार्ड वो घूम फिर कर बार बार उनके जहन में यही परेशानी चल रही है कि ये एक डू और डाई सिचुएशन है और मैं इसमें क्या करूं। ये साइकिल जो उनकी थॉट्स का है ये ब्रेक नहीं हो पा रहा है, वो बार बार किसी भी रिज़ल्ट पर नहीं पहुंच पा रहे हैं। बिकॉज़ उनके लिए, जैसा मैंने आपसे कहा कि अगर आप लोगों की ये सिचुएशन है फैमिली और आप, उनके लिए दोनों बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। सो इस वक्त उनके लिए इतना ज़्यादा कन्फ्लिक्ट है उनके जहन में कि वो नहीं आ, समझ पा रहे, ना कोई फ़ैसला ले पा रहे हैं कि वो क्या करें, क्योंकि वो दोनों को ही नहीं खो सकते हैं, दोनों ही इंपॉर्टेंट हैं, राइट। सो आपके पर्सन इस वक्त एक बहुत कॉम्प्लिकेटेड हेड स्पेस में है। अगर वो इस वक्त आपसे बात नहीं कर रहे हैं उसका यही रीज़न है कि वो परेशान हैं, वो नहीं बात कर सकते हैं। लेट्स सी ये इंसान और क्या सोच रहे हैं। सो आई रियली फील कि इस वक्त आपके जो पार्टनर हैं वो परेशान हैं, वो खुश नहीं हैं, वो परेशान हैं, उनकी थॉट्स कन्फ्लिक्टेड थॉट्स हैं, कंफ्यूजन है उनके जहन में, बहुत सोच रहे हैं वो। देखते हैं और क्या सोच रहे हैं। सो, हमारे पास है डिसिपेटिंग। ये कार्ड से फिर हमें क्लियरली ये नज़र आ रहा है कि ये इंसान, जैसा मैं पहले कह रही थी कि डिटैच हो रहे हैं हर चीज़ से, आपसे, फैमिली से डिटैच होकर अकेले टाइम स्पेंड करना चाह रहे हैं। ग्रीफ विद ग्रीफ अगेन, परेशान हैं, सैड हैं, दुख हैं, दुख में हैं। फिर हमारे पास इंस्टिंक्ट एंड ग्रोथ। सो ये इंसान अपनी इंटुइशन को फॉलो करना चाहते हैं, ये इंसान अपनी हायर सेल्फ को फॉलो करना चाहते हैं, ये इंसान ग्रो करना चाहते हैं आपके साथ ज़िंदगी में। उनको लगता है कि वो आपके साथ ग्रो कर सकते हैं ज़िंदगी में। ये एक अच्छा कनेक्शन है, ये एक हेल्दी कनेक्शन है, ये बिल्ड हो सकता है, इसमें आप दोनों की ग्रोथ है। लेकिन उनकी फैमिली शायद नहीं मान रही है, उनकी फैमिली शायद आप लोगों से एग्री नहीं कर रही है, फैमिली प्रेशर नज़र आ रहा है। सो आई डू फील कि अगेंस्ट नज़र आ रही है उनकी फैमिली आप लोगों के कनेक्शन के। मुझे क्लियरली कुछ लोगों के लिए स्पेसिफिक सिचुएशन नज़र आ रही है कि उनकी फैमिली आपके अगेंस्ट है या आपकी फैमिली भी उनके अगेंस्ट है, ये भी हो सकता है। सो, ये इंसान फिर भी ग्रोथ चाहते हैं, समझते हैं कि आपके साथ वो ग्रो कर सकते हैं, लेकिन उनकी फैमिली ये बात अंडरस्टैंड नहीं कर रही है। सो, वही बात आ गई कि ये इंसान डिटैच होकर परेशानी में भी हैं, तकलीफ़ में भी हैं, लेकिन सोचते चले जा रहे हैं कि कोई हल निकल आए। वो कोशिश कर रहे हैं कोई हल निकालने की सिचुएशन का। लेट्स सी ये इंसान और क्या सोच रहे हैं। सो, अगर आप लोगों के दरमियान, वैसे मुझे नज़र तो नहीं आ रहा, लेकिन अगर आप लोगों के दरमियान कोई फ़ाइट हुई भी है, ये इंसान सैड हैं, ये इंसान आपको याद कर रहे हैं, मिस कर रहे हैं आपको। हमारे पास है विक्ट्री नंबर 28। सो ये ग्रोथ, विक्ट्री, और फिर हमारे पास आ गया द सन। ये इंसान आप में अपनी हैप्पीनेस देखते हैं, ये इंसान ये सोचते हैं कि वो सिर्फ आपके साथ खुश रह सकते हैं। आपने उन्हें बहुत खुशी दी है ऑलरेडी। और इस कार्ड को देखते हुए फिर मुझे ऐसा फील हो रहा है कि जैसे आप में से कोई पब्लिक आई में है, I don't know why. So ये इंसान ये सोचते हैं कि आपके साथ उनकी ग्रोथ, उनकी खुशी जुड़ी है, वो सक्सेसफुल बनाना चाहते हैं आपके साथ इस कनेक्शन को, चलना चाहते हैं आपके साथ, वो यही सोच रहे हैं। और आई रियली फील कि ये इंसान घूम फिर कर एंड रिज़ल्ट उनके जहन में ये आता है कि वो अपनी फैमिली को मनाने की कोशिश करेंगे, उनसे बात करने की कोशिश करेंगे, फ़ाइट करने की कोशिश करेंगे आपके लिए, बिकॉज़ वो उनका वो नहीं आप पर गिव अप करना चाहते हैं। सो, उनके माइंड में ये चीज़ चल रही है। मुझे ये नज़र नहीं आ रहा कि अभी उन्होंने अपनी फैमिली से बात की है या अपनी फैमिली के वो अगेंस्ट गए हैं, क्योंकि उन्हें डर भी है उनके जहन में कि वो कैसे अगेंस्ट जाएं, कैसे बात करें। लेकिन ये इंसान बार बार अपने जहन में उनके यही आता है आखिर में कि मुझे फ़ाइट करना पड़ेगा, मुझे अपनी फैमिली को मनाना पड़ेगा, <clears throat> एक्सक्यूज़ मी, मुझे अपनी फैमिली से बात करनी पड़ेगी। सो आई फील के आज जिन कलेक्टिव की एनर्जी में हम ट्यून इन हैं उनका स्पेसिफिकली ये प्रॉब्लम चल रहा है फैमिली का। सो, हमारे पास है romantic feelings and unrequited love. So maybe इस वक्त आपको ये लग रहा है कि आ, आपके पर्सन को आपकी कोई परवाह नहीं और वो आपके लिए कोई एफ़र्ट नहीं करेंगे, वो आपको धोखा देंगे या आपका टाइम वेस्ट करेंगे, उनके प्यार की इंटेंसिटी या उनके प्यार में उतनी सच्चाई नहीं है या उतनी लॉयल्टी नहीं है जितनी इस कनेक्शन की डिमांड है, जिसके लिए जिसकी मतलब जिसकी वजह से ये इंसान आपके लिए कोई एक्शन लें या अपने घर वालों के अगेंस्ट जाएं। इस वक्त आप इन चीज़ों पर ट्रस्ट नहीं कर पा रहे हैं, अपने पार्टनर की फीलिंग्स, उनके प्यार, उनकी लॉयल्टी पर ट्रस्ट नहीं कर पा रहे हैं। आपको लग रहा है कि ये अनरिक्वाइटेड लव है, there is not enough attraction और chemistry to keep this relationship going. So बीच बीच में आप लोग ये सोचते हैं कि हम दोनों को शायद एक दूसरे के ऊपर गिव अप करना पड़ेगा बिकॉज़ ये सिचुएशन बहुत कॉम्प्लिकेटेड हो गई है। ये इंसान लेकिन फिर भी आपसे बहुत प्यार करते हैं, उनके जहन में भी ये थॉट आती ज़रूर है कि मे बी हम दोनों को एक दूसरे पर गिव अप करना पड़ेगा, शायद हमें कुछ हासिल नहीं होगा, शायद हम दो हम दोनों को एक दूसरे का साथ नहीं मिल पाएगा। आपके पर्सन के जहन में भी ये थॉट्स कभी कभी आती हैं, लेकिन ये इंसान फिर वही बात आ गई कि आप पर गिव अप नहीं करना चाहते हैं। ये इंसान आप पर गिव अप नहीं करना चाहते हैं, वो यही सोचते हैं क्योंकि इस कनेक्शन ने जितनी उन्हें खुशी दी है, जितना आपने प्यार दिया, फुलफ़िल किया इस कनेक्शन जितना उन्हें, वो फिर यही सोचते हैं कि नहीं, वो गिव अप नहीं कर सकते हैं, उन्हें कुछ ना कुछ हल निकालना पड़ेगा। सो राइट नाउ आपके पर्सन इन्हीं थॉट्स में गुम है, वो यही परेशानी है उनके जहन में इस वक्त चल रही कि मैं आखिर क्या करूं, क्या फ़ैसला मैं लूं। सो ये इंसान इस वक्त यही सोच रहे हैं, आपके पर्सन परेशान दिखाई दे रहे हैं। सो लेट्स सी कि आपके लिए क्या गाइडेंस आ रही है इस सारी सिचुएशन में।
सो इस पर लिखा है let there be closeness between you but always give each give each other space. Love never claims, it simply allows and gives. So I feel कि आपसे ये कहा जा रहा है कि आ, इस वक्त आप अपने पर्सन को थोड़ी सी स्पेस दें और मे बी आपसे ये भी कहा जा रहा है कि आप उन्हें थोड़ा सा अंडरस्टैंड करने की भी कोशिश करें, उन्हें पुश ना करें। लेकिन ये टोटली आपका डिसीजन है कि आप क्या करना चाहते हैं ऑब्वियसली, लेकिन जो इन कार्ड्स में आ रहा है मैं आपके साथ वही शेयर कर रही हूँ। And then reflection, give each other some space at the moment, trust and have faith that all will work out for the best. So again आपको फिर वही मैसेज दिया जा रहा है कि आप एक दूसरे को स्पेस दें, थोड़ा सा टाइम दें अपने पार्टनर को सोचने का, फेथ रखें, ट्रस्ट रखें कि सब कुछ ठीक हो जाएगा। बट थोड़ा आपको एक दूसरे को टाइम देने की ज़रूरत है बिकॉज इस वक्त ऑलरेडी आपके पर्सन बहुत ज़्यादा अंडर प्रेशर हैं, इसलिए भी उन्हें आपको थोड़ा सा टाइम देने की ज़रूरत है। Let's see. सो इस पर लिखा है you are ready and then हमारे पास है perfect timing. So I really feel के या तो आपके पर्सन ने सोच लिया है अच्छी तरह, डिसाइड कर लिया है कि वो गिव अप नहीं करेंगे, या बस वो डिसाइड करने ही वाले हैं। सो, थोड़ा सा टाइम और रह गया है, आपके पर्सन बहुत जल्दी डिसीजन लेने वाले हैं आप लोगों की सिचुएशन के बारे में। एंड I feel कि उनका जो डिसीजन है वो बहुत पॉजिटिव होगा, वो आप लोगों के लिए बहुत अच्छा डिसीजन लेने वाले हैं। I really feel कि जैसे ये इंसान कोई एफर्ट करेंगे आपके लिए। सो, यही मैसेज आ रहा है इन दो कार्ड्स में कि आप लोगों की टाइमिंग परफेक्ट है। I really feel कि आपके पर्सन ख़ुद को प्रिपेयर कर रहे हैं कि वो फाइनली अब डिसीजन ले लें और इस तरह लटका कर ना रखें इस सारी सिचुएशन को और आपको कन्फ्यूजन में ना रखें। सो, आपके पर्सन आपको क्लैरिटी देने के लिए ख़ुद को प्रिपेयर कर रहे हैं, कोई डिसीजन आपके इस कनेक्शन के हवाले से लेने के लिए बिल्कुल रेडी दिखाई दे रहे हैं, या फिर आप यूँ कह लें कि वो कर रहे हैं प्रिपेयर ख़ुद को। सो, ये बड़ा अच्छा मैसेज है। अब हम आपके येस एंड नो क्वेश्चन पर आएंगे। आप फोकस रखिएगा अपने येस एंड नो क्वेश्चन पर, हम आपका आंसर देखेंगे। साथ आपके लिए लेटर्स और नंबर्स होंगे, आपका नेम इनिशियल, आपके पार्टनर का, किसी का पूरा नाम भी आ सकता है, life path number, house number, car number. So मेरे पूरी कोशिश थी कि मैं रीडिंग को शॉर्ट रखूं, सिंपल रखूं। सो शुरू करते हैं आपके येस एंड नो से। Let's start.
सो हमारे पास आ गया है एल, जेड, सी। नेक्स्ट हमारे पास आ गया है ए। आपका आंसर आया है definitely. We have 999। So आपका आंसर यस आया है डेफिनेटली। नेक्स्ट हमारे पास है 666, 11 11। वाओ, 11 11। सो 11 11 आपके लिए साइन हो सकता है। J R M R L T Y. Next we have H F G I, number 5, 6 6 6. Next is U 1 Q 9 9 9 B J R A S V B E 7 7 7 C S I J, number 7 N. Wow, फिर से 11 11, S G Y Y D M F G E U number 9. So ये आपके लेटर्स और नंबर्स हैं, देख लीजिए कैसे आपसे मैच करते हैं। और ये आपकी रीडिंग थी। कुछ भी आपके लिए हेल्पफुल रहा, पसंद आया, मुझे ज़रूर बताइएगा कमेंट सेक्शन में। अगर आप नए थे मेरे चैनल पर, लाइक कीजिएगा, share कीजिएगा, सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। सो जाते जाते मेरी हमेशा आपके लिए दुआ होती है कि आप अपनी ज़िंदगी में जो भी मैनिफेस्ट करना चाहते हैं, न्यू लव, ट्रू लव आपकी ज़िंदगी में ज़रूर मैनिफेस्ट हो और ज़रूर होगा, क्योंकि you are worthy of love and you are lovable. अपने आप को ये ज़रूर बताया करें। अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा। I see you in my next video. Till then, love you lots, bye bye.